इस्राइल के एक सांसद ने हमास के खिलाफ न्यूक्लियर आक्षिन की बात गई है इस्राइल के उस सांसद ने अपनी सरकार से हमास के खिलाफ युद में परमाणू हत्यारों के इस्तिमाल पर विचार करने को कहा है इस्राइल के पास दश्कों से परमाडू हत्यार हैं लेकिन इस्राइल अर्से से अपने परमाडू हत्यारों पर खुल कर बोलने से बच्चता आया है लेकिन दावा ये किया जाता है कि इस्रेल एक परमानु बम गाजा की पूरी आबादी को भाब बना कर उड़ा सकता है परमानु हमले का विकल्प नमबर एक परमानु हमले का विकल्प नमबर दो परमानु हमले का विकल्प नमबर तीम परमानु हमले का विकल्प नमबर छा गाजा में परमानु हमले के इस चार विकल्पों में से किसी भी एक विकल्प का इस्तिमाल अगर एस्रेल ने किया तो वो होगा जिसे देखकर पूरी दुनिया दहल जाएगी अगर एस्रेल गाजा की जंग में न्यूक्लियर अटैक का नमबर आ गया तो मिडल इस्त की तस्वीर पूरी तरह से बदल जाएगी गाजा में अगर एस्रेल ने परमानु बम गिरा दिया तो पूरा का पूरा गाजा वीरान हो जाएगा वहां की धरती बंचर हो जाएगी गाजा में रहने वाले करीब 21 लाख इंसान भाप बन कर बूर जाएगे उस परमानु हमले के आगे इस्रेल की तरब से गाजा में हो रहे के धमाके थी बहुत छोटे साबित होंगे ऐसा हम क्यों कह रहे हैं? इसकी कई ठोस वज़े हैं इस्रेल के एक संसद ने अपनी सरकार से हमास के खिलाफ युद में परमाणू खथियारों के इस्तिमाल पर विचार करने को कहा है इस इस्रेली संसद का नाम है टाली गोटले गोटले उने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट शेयर कर लिखा है कि हमास से निपटने के दौरान इस्रेल को निर्दई होने की जरूरत है टाली गोटलियों ने अपनी पोस्ट में लिखा है किवल एक विसखोट जो मध्य पूरों को हिला देगा इस देश की गरिमा, ताकत और सुरक्षा को बाहाल करेगा ये प्रलय का दिन शूमने का समय है सोशल मीडिया पेटपॉम पर टाली गोटलियों ने इस्रेल के जरीको मिसाइल का जिक्र किया है आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जरीको मिसाइल से इस्रेल चाहे तो परमाणू हमला भी कर सकता है इस्राइल अपनी मिसाईलों के जरिये गाजा या फिलिस्तिन क्या मेडल इस्ट के किसी भी देश पर परमानू हमला बोल सकता है इस्राइल अपने मिसाइलों से गाजा समेत पूरे फिलिस्तीन या फिर मिडिलिस्ट या फिर किसी भी दुश्मन देश पर परमानू हमला कर सकता है इस्राइल के मिसाइल चिंगारी छोड़ते हुए अपने टार्गेट पर ऐसा सर्वनास कर सकते हैं जैसा कि जापान में दुश्मन दुश्मन के दौरान हिरोसीमा और नागासाकी पर हमले के दौरान हुआ था लेकिन अगर गाजा पर परमानू हमला करना हो तो इस्राइल इसे अपने बड़े परमानू बमों के बजाए छोटे परमानू बमों से अंजाम देगा जिसे हथियारों की भाषा में टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन कहा जाता है टैक्टिकल न्यूक्लियर बंब स्ट्रेट्जिक न्यूक्लियर बंब से छोटा होता है इसका वजन एक से सौ किलो टन का हो सकता है इसमें छोटे परमाणू वार हिड लगे होते हैं असर की बात करें तो धमाके के बाद 350 मीटर 30 सेकंड की रफटार से शौक वेव बनता है। विस फोर्ट के बाद फैलने वाला रेजियो एक्टिव रेडियेशन भी बहुत सिमित होता है। लेकिन नुकसान बहुत अधिक होता है। टैक्टिकल नुकलियर बम की रेंज की बात करें तो जब ये फटता है तो 200 मीटर तक आग का गोला बन जाता है। इसके फटते ही 1.6 किलो मीटर तक हर चीज जल जाएगी। इसे जट, यूर्ध पोर्ट, पंडुब भी, क्रूज मिसाइल से फायर कर सकते हैं। इसे तोप के गोले की तरह भी फायर किया जा सकता है। पूरी दुनिया जानती है इस्रैल अपनी धर्थी से परमाणू हमला कर सकता है। आस्वान के रास्ते इस्रैल के न्यूकलियर बॉमर परमाणू बम गिरा सकते हैं। समंदर में मौझूद युद्वोच से परमाणू मिसाइल डाग कर कहर बरपा सकता है। समंदर के अंदर मौझूद पंडुब्बी से इस्रैल न्यूकलियर अटैक कर सकता है। इस्रैल के परमाणू शस्त्रागार के बारे में दुनिया जितना जानना चाहती है। इस्रैल के परमाणू टेकानू पर रहती है। लेकिन इस्रैल है जो अपने परमाणू टैकानू का बदा साथ तालों में बंद रखता है। इस रिपोर्ट को बहुत गोर से देखिए। इस्रैल की ये मिसाईल जब हमला करती है तो कैसे कहर बरबाती है। वैसे तो इस्रैल अपने परमाणू कारिक्रम के बारे में जानकारी साजा नहीं करता। और इसी लिए उसके पास कितने हथ्यार हैं। इसका आकलन करना मुश्किल है। लेकिन दुनिया भर के परमाणू हथ्यारों पर नसर रखने वाली संस्था है। Stock Home International Peace Research Institute के एक रेपोर्ट के मुताबिक इस्रैल के पास करीब 90 परमाणू हथ्यारों का जखीरा है। इन में से 30 ग्रेविटी बम हैं जिन्हें लड़ाकों विमानों के जरिये निशाने पर गिराया जा सकता है। 50 परमाणू बम जरिको बैलेस्टिक मिसाइल पर लगाये जा सकने वाले बम है। दावे के मुताबिक इस्रैल 6 डॉल्फिन क्लास की पंडुप्यों से भी परमाणू हमला बोल सकता है। माना जाता है कि ये पम येरुशलम के नजदीक एक सैनने अड़े की गोफाओं में मोबाईल लॉंचेट्स के साथ रखे गए हैं। हम आपको इस्रैल के सभी परमाणू ठिकानों की सथीक लोकेशन बताने जा रहे हैं। लेकिन उससे पहले इस्रैल के न्यूक्लियर पावर से जुड़ेर रहस्य को जान लीजिए। FSA यानि Federation of American Centers के मुथाबिक इस्रैल के पास करीब 980 किलोक्राम प्लूटोनियम का बंडार हैं। जिससे वो 170 से 278 परमाणू बंबना सकता है। इस्रैल हर और दुश्मनों से घिरा हुआ है। 22 सितंबर 1999 से इस्रैल रहस्य मई परमाणू परीक्षा। दाबाद तो ये भी किया जाता है कि इस्रैल में परमाणू मिसाइलों के लिए। ऐसे साइलों बने हुए हैं जहां परमाणू मिसाइलों को लगाया गया है। इन साइलों की गहराई करीब 170 फीट है। साइलों का भूमिकद परीसर तीन हिस्सों में बठा है। पहले हिस्से में मुक्ष साइलो है जो मिसाइल का लौँच पैट है। यही परमाणू बं से लैस्ट मिसाइलें भी रखी जाएंगी। दूसरा हिस्सा मास्टर कंट्रोल रोम होता है जहां मिसाइल लॉंच का बटन होता है तीसरे हिस्से में मिसाइल सेंटर में काम करने वालों के क्वार्टर बने है इसमें पानी बिचली और सिविट सिस्टम है पूरे भूमिकर परिसर को परमाणो हमले का सामना करने के लिए भ पूरी दुनिया मानती हैं कि इसराइल जो ठान लेता है वो करके रहता है इस बार इसराइल ने गाजा का सर्वनाश करने का ठाना है ऐसे में परमाणू हमले की आशंकाओं से इनकार नहीं किया जा सकता इसराइल के रेगिस्तान में छिपे बम की कई खोफिया कहानी तबी हुई है इन्ही कहानी में इसराइल के परमाणू ठेकानों की लोकेशन भी है पहले ठेकाने का नाम है नेगेव परमाणू अनुसंधान कीन यहां इस्रेल के पर्माणू हत्यारों का बुनियादी धाचा मौझूद है दूसरा ठिकाना इस्रेल के इलाबुन में है दावा है कि इलाबुन में इस्रेल ने टैक्टिकल पर्माणू बमों और बारूदी सुरंगों का जखीरा जमा कर रखा है तीसरा ठेखाना इसरैल ने कफर जेखारिया में बना रखा है